नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर अगर विपक्ष का कोई बड़ा नेता बड़ा एक्टिव है तो वो है बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar. nitish kumar पिछले 3 महीनों से इस काम में लगे हैं कि विपक्ष को किसी तरह से एकजुट किया जाए। nitish kumar ने पिछले 3 महीनों में विपक्ष के कई बड़े बड़े नेताओं से मुलाकात की है और साथ ही 12 जून को पटना में विपक्षी पार्टियों की बड़ी बैठक का आयोजन भी किया है। पर इस बैठक से पहले ही nitish kumar को बड़ा झटका लगता नजर आ रहा है, क्योंकि nitish kumar ने दिल्ली जाकर दो-दो बार राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात तो की, पर अब खबर सामने आ रही है कि 12 जून को पटना की इस बैठक में ना राहुल गांधी होंगे, ना ही मल्लिकार्जुन खड़गे और ना ही congress का कोई बड़ा लीडर पटना पहुंचेगा। तो क्या congress पार्टी ने कर दिया नीतीश के साथ बड़ा धोखा? आज इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये जैसी खबरें सामने आ रही है, इससे तो यही लग रहा है कि congress पार्टी ने nitish kumar को झटका दे दिया।
धन्यवाद। देखिए, ऐसा है कि nitish kumar नेचुरल एलाई नहीं है congress पार्टी के, और अगर राजनीति में कोई हाइड्रा है, बच्चों को समझ में आएगा जो साइंस पढ़े हुए, हाइड्रा चलता कैसे है, कभी सिर नीचे कभी पूंछ नीचे, है ना, उसी तरीके से वो पलटी मारने वाला, वही उसकी चाल है, वही उसका चरित्र है। तो जो राजनीतिक हाइड्रा है मिस्टर nitish kumar, उस पर भरोसा नहीं है कि आज congress के साथ है, आज आरजेडी के साथ है, 2024 के ठीक 2 महीना पहले मालूम चला कि वो बीजेपी के साथ चलेंगे, तो क्या कर लेंगे? ये व्यक्ति तो कभी भी पलट सकता है। हाँ, लालू यादव जिनके साथ अभी ये गठबंधन करके, वो तो कहते हैं nitish kumar के पेट में दांत है, पता ही नहीं चलेगा कि क्या करेगा। और ऐसा कोई सगा नहीं नीतीश ने जिसको ठगा नहीं, यही तो लालू कहते हैं। अब याद कीजिए, यही ब्लैक एंड व्हाइट में जिस दिन केजरीवाल से मिलके अगले दिन nitish kumar की सेकंड मीटिंग हुई थी राहुल और खड़गे जी के साथ, ठीक, मैंने उस दिन ही कहा था कि अचानक से हर जगह ये तेजस्वी यादव साथ में होते हैं और तेजस्वी यादव राहुल गांधी से और खड़गे जी से मिलने के लिए नहीं गए।
तो उस समय ही ये हम लोगों ने कहा था कि दाल में कुछ काला है। तेजस्वी यादव इसलिए नहीं जा रहे वहां क्योंकि उनको मालूम है कि ये फ्यूटाइल एक्सरसाइज है, कोरा बकवास चल रहा है और इसमें अपना नाम क्यों हम घसीटे। वो वापस लौट गए। अब कांग्रेस पार्टी और आरजेडी, इनका अलायंस सोनिया गांधी के समय से ही है। लालू यादव और सोनिया गांधी के बीच बहुत मधुर संबंध है। राजनीतिक तौर पे जब पूरी दुनिया सोनिया गांधी के विदेशी मूल के ऊपर सवाल उठा रही थी, लालू यादव अकेले थे जो सोनिया गांधी के साथ खड़े थे और उनको वापस खड़ा करने में लालू यादव का बड़ा हाथ है, बड़ा रोल है। अब कहानी आगे चलती है। nitish kumar तो हर जगह हाथ पैर उन्होंने मार लिया। राहुल गांधी अगर नहीं आएंगे तो इस विपक्षी एकता वाली मीटिंग, 12 तारीख की मीटिंग का क्या मतलब है? कोई अर्थ रह जाएगा? अर्लियर प्लान यह था कि 29 तारीख को राहुल गांधी विदेश जा रहे हैं, अमेरिका, जो अभी अमेरिका में है, और 10 दिन का प्लान था, 11 तारीख को वापस आ जाएंगे और 12 तारीख को इसलिए टाइम रखा गया था। केजरीवाल ने 11 तारीख को रख रखा है अपना रामलीला मैदान में रैली। अब बहुत दिनों से बातचीत नहीं हो रही है, मुझे नहीं लग रहा है कि वो करेगा या नहीं करेगा। घोषणा तो उसने कर दी, अब अचानक से इसके बारे में कोई चर्चा नहीं हो रही है। मीडिया वाले पैसे खा करके बैठ जाएंगे, वो फिर पूछेंगे नहीं कि भाई आपने तो घोषणा कर दी थी और अचानक से क्यों बंद कर दिया। तो खैर वो कहानी अलग है। तो अब ये खबर आई कि 18 तारीख को राहुल गांधी वापस आएंगे, मतलब न 11 रहेंगे ना 12 रहेंगे। तो जयराम रमेश से पूछा पत्रकारों ने कि भाई राहुल गांधी नहीं, खड़गे साहब जाएंगे? बोले कि नहीं नहीं, खड़गे साहब भी नहीं जाएंगे। इसका मतलब यह है कि कांग्रेस पार्टी ने साफ साफ nitish kumar को रिबफ कर दिया। बीच में कर्नाटक का रिजल्ट आ गया है, कांग्रेस पार्टी का कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पे है।
लेकिन कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी ने nitish kumar को कहा कि राहुल गांधी तो अमेरिका में है, डेट थोड़ा आगे बढ़ाइए, लेकिन नीतीश ने मना कर दिया।
वो मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये तो पहले प्लान हो गया था कि वो 10 दिन का प्लान है, वो आएंगे उसके बाद। अब राहुल गांधी और खड़गे भी नहीं आ रहे हैं, तो इसका मतलब तो बिल्कुल साफ है, क्योंकि ये तो अगर आप गठबंधन में है ना mamata banerjee भी राजी, शरद पवार भी राजी, केजरीवाल भी राजी, nitish kumar भी राजी। और congress पार्टी ये कहेगी भाई युवराज के लिए टाइम आगे बढ़ाओ, तो ममता मानेगी क्या? गठबंधन का तो रूल ही है कि सब लोग मिलकर डिसीजन लेते हैं, और डिसीजन हो गया तो आप इसको सीरियसली नहीं ले रहे हैं। आपका कार्यक्रम राहुल गांधी का जो ऑफिशियल कार्यक्रम है वो पहले ही खत्म हो जाएगा। और अगर ये मीटिंग इतनी इंपॉर्टेंट है तो वो एक दिन के लिए आ सकते थे, मीटिंग में शामिल हो सकते थे, फिर वो वापस जा सकते हैं। भाई हमारे आपके जैसे नहीं ना राहुल गांधी कि यूएस के टिकट के लिए जो है सोचना पड़ेगा, हैं?
बिल्कुल।
तो इन्होंने जो कह दिया कि भाई हम नहीं आएंगे, कोई सुरजेवाला चले जाएंगे, तो क्या कर लोगे भाई?
जी।
वहां कौन आएगा? कोई नहीं आएगा। और राहुल गांधी की खबर आई कि भाई राहुल गांधी नहीं आएंगे, तो केसीआर ने भी कह दिया हम भी नहीं आएंगे। तो टाइम बर्बाद हुआ nitish kumar का, तेजस्वी यादव का, जा रहे हैं हर दरवाजे पे, पहले ही मना कर चुके हैं पटनायक साहब।
बिल्कुल।
अब राहुल गांधी, ये आज जो है शाम तक और खबर आ जाएगी, आप देखिएगा कि कुछ लोग और कहेंगे कि भाई जब राहुल गांधी नहीं है, जब यही नहीं है, तो हम आगे क्या करेंगे।
जी।
तो कहां गई विपक्षी एकता, कहां गया प्लान? और मैं तो देख रहा हूं मीडिया वालों को, दलाल पत्रकारों को, congress से ज्यादा चिंतित वो लोग हैं। ज्यादा चिंता जो है उनकी, भाई congress को जाना चाहिए, राहुल को उसमें शामिल होना चाहिए, मतलब इनकी जो है हार्ट बीट जो है बढ़ी हुई है। अब सवाल कुछ दूसरा है,
जी।
congress पार्टी कर्नाटक को जीतने के बाद अब उसे लग रहा है कि they are in position. और मैं आपको बता दूं कि जो congress पार्टी का जो कैलकुलेशन है, they think कि राजस्थान की स्थिति बदल चुकी है। राजस्थान में देखिए 100 रुपए 100 यूनिट जो है सबके लिए फ्री कर दिया गया है। ये फ्री फ्री के चक्कर में कर्नाटक जीते, फ्री का अंबार लगा हुआ है छत्तीसगढ़ में, और मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बहुत ही अनपॉपुलर चल रही है। Mama ji is no more a popular chief minister in Madhya Pradesh.
तो अभी आगे आने वाले चुनाव कहां कहां हैं? छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, और ये तीनों जगहों पे congress पार्टी की स्थिति मजबूत है। छत्तीसगढ़ में सरकार बदल जाएगी ऐसा उनको लग रहा है कि बिल्कुल बघेल साहब फिर से जीत के आएंगे, और जो ग्राउंड से जो रिपोर्ट आ रही है वो ये बता भी रही क्योंकि पिछले 5 साल में आपने कोई एक लीडर तक खड़ा नहीं किया, आप बघेल साहब के ऊपर कोई ढंग से आरोप नहीं लगा सके, आप न कोई प्रोटेस्ट कर पा रहे हैं, न कोई प्रदर्शन कर पा रहे हैं, वहां कोई एजेंडा सेट करने का कोई तरीका ही नहीं है। आपको लगता है भाई प्रधानमंत्री का फोटो दिखा करके आप स्टेट इलेक्शन जीत जाएंगे, तो वो नहीं होगा। बघेल साहब जो हैं उन्होंने एक अच्छा वहां पे अपनी पैठ समाज के अंदर बना ली है। मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान वापस नहीं आएंगे, यही ग्राउंड रिपोर्ट है। और राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी में आपस में 4-4, 5-5 वहां मुख्यमंत्री के उम्मीदवार आपने खड़े कर दिए हैं अपनी कंफ्यूजन की वजह से। वसुंधरा राजे सिंधिया को अगर आप साइड लाइन करेंगे, congress बीजेपी हार जाएगी, congress पार्टी जीत जाएगी। मतलब congress पार्टी जो कहते हैं कि बम बम है, ओवर कॉन्फिडेंस से जो है लबरेज है जब आओ मैदान में, और इसका इंपैक्ट होता है। प्रधानमंत्री मोदी प्रचार प्रसार तो करेंगे ही, जनता वोट करेगी लोकल मुद्दे पे, आप उनको जो है डबल इंजन डबल इंजन सिखाते रह जाएंगे, आप हार गए तो क्या हुआ? रिजल्ट 2-1 भी आया तो भी congress पार्टी, तो वो क्यों इस तरह के ब्लैकमेलर्स जो है, केजरीवाल तो केसीआर तो ममता और nitish kumar, ये सब क्या है? ये सब डेमोक्रेसी के वैसे पनौती हैं जो पिछले दरवाजे से ब्लैकमेलिंग की राजनीति के जरिए आप प्रधानमंत्री बनने के जुगाड़ में लगे हुए हो, तो congress पार्टी क्यों बर्दाश्त करेगी? तो ये जो रिबफ है ये nitish kumar कोई नहीं है, ये तमाम उस तरह के षड्यंत्रकारी लीडर्स को है कि जो उनको लग रहा है कि भाई congress पार्टी बिल्कुल डन एंड डस्टेड हो गई है, कमजोर हो गई है। देखिए केजरीवाल कैसे मजाक उड़ाता है कि भाई congress पार्टी को कमजोर करने की जरूरत है क्या? तो ये डिफरेंट congress आ चुकी है कर्नाटक के चुनाव के बाद, ये उनका पर्सपेक्टिव है। राहुल गांधी एंड टीम ये जो सोच रही है वो मैं बता रहा हूं आपको, और उस हिसाब से, उस सोच की वजह से ही nitish kumar को चौधरी नहीं बनने देना है, ये तय कर लिया। केजरीवाल को समर्थन नहीं करना है, ऑर्डिनेंस में हरवा देना है, ये भी तय कर लिया कि ताकि ये जो राहुल गांधी के ऊपर छींटाकशी करने वाले विपक्षी गैंग में जो लोग हैं उनको पहले उनकी हैसियत दिखानी है। यही congress का मूल उद्देश्य रह गया।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो पटना में होने जा रही विपक्षी पार्टियों की रैली पहले ही फ्लॉप होती नजर आ रही है। हालांकि uddhav thackrey, शरद पवार, अखिलेश यादव, mamata banerjee के जाने की खबरें भी हैं, पर बिना congress पार्टी कोई विपक्षी एकता नहीं हो सकता। nitish kumar ने खड़गे और राहुल गांधी से मुलाकात तो की थी, पर उसका फायदा नीतीश को मिलता नजर नहीं आ रहा। congress पार्टी ने साफ कहा कि पटना में होने जा रही बैठक में congress की तरफ से कौन शामिल होगा ये अभी तक तय नहीं किया गया है। आप इस पर अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।